हेल्थ से जुड़ी सभी समस्याओं का समाधान पाने के लिए सब्सक्राइब कीजिए Healthy Health YouTube channel को और दबाइए इस घंटे को ताकि आप तक पहुंच सके हमारी लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले।
आज हम आपको बहुत से घरेलू उपाय के बारे में बताने जा रहे हैं जिससे आप अपने Face ko Clean और glowing घर पर ही बना सकते हैं। तो चलिए अब हम आपको बताते हैं चेहरे को कैसे सुंदर और क्लीन बनाएं, जो बेहद इफेक्टिव और लाजवाब है। इन Rang Gora Karne Ke Tips को फॉलो करके आपको अपने स्किन के रंग में पॉजिटिव चेंजेस जरूर दिखेंगे, वो भी सिर्फ कुछ ही दिनों में। एक, baking soda. Baking soda baking soda चेहरे पर चमक लाने के लिए बहुत ही असरदार उपाय है। यह हमारे चेहरे पर ग्लो लाता है। इसके लिए सबसे पहले दो माइनस तीन चम्मच स्पून बेकिंग सोडा एक कटोरी में लें, फिर बेकिंग सोडा को पानी के साथ मिलाकर एक पेस्ट बना लें। पेस्ट को पंद्रह टू बीस मिनट्स के लिए अपने चेहरे पर लगा लें। उसके बाद अपना चेहरा अच्छे से धो लें। इस विधि से आप जल्दी ही अपने चेहरे में निखार पाएंगे। दो, पानी वाटर। आप सभी जानते हैं कि पानी हमारे जीवन के लिए कितना ज़रूरी होता है। अगर हम पानी को सही तरीके से पिए तो इससे ना सिर्फ हमारी प्यास बुझती है बल्कि हम बहुत से बीमारियां और रोगों से बचा जा सकता है। पानी आपकी स्किन को बहुत सॉफ्ट करता है और अपना ब्लड सर्कुलेशन भी ठीक करता है। पूरे दिन में आपको कम से कम आठ माइनस दस ग्लास पानी जरूर पीना चाहिए, जिससे आपकी स्किन हाइड्रेट रहे और आपकी बॉडी के सारे टॉक्सिन्स निकल जाए। आपको सुबह सुबह खाली पेट पानी पीना बहुत ज़रूरी है। पानी को आप उबाल कर पी सकते हैं या आजकल पानी सॉफ्ट करने के मशीन भी बाजार में उपलब्ध है। तीन, मुल्तानी मिट्टी। मुल्तानी मिट्टी मुल्तानी मिट्टी में मैग्नीशियम क्लोराइड होता है जो त्वचा पर आने वाली कमियों को दूर करता है और उसमें चमक प्रदान करता है। आजकल मार्केट में कई फेस पैक आते हैं जिनमें मुल्तानी मिट्टी मिली होती है, लेकिन सबसे बेहतर यही होता है कि आप मुल्तानी मिट्टी से ही चेहरा धोएं। मुल्तानी मिट्टी को डायरेक्ट चेहरे पर पेस्ट के रूप में लगाया जा सकता है। इसे लगाने से चेहरे की त्वचा पर किसी प्रकार का भी दुष्प्रभाव नहीं होता है। आप चाहें तो घर पर ही मुल्तानी से फेस पैक का निर्माण कर सकती हैं। मुल्तानी मिट्टी, दही, क्रीम, नींबू का रस, गुलाब जल आदि को अच्छी तरह उचित मात्रा में मिला लें और इसे चेहरे पर लगाएं, इससे लाभ मिलेगा। इसके लिए आप सबसे पहले दो से दो दशमलव पाँच चम्मच मुल्तानी मिट्टी लें, तीन बड़े चम्मच गुलाब जल लें। इन दोनों को ठीक से मिला लें और पेस्ट तैयार कर लें। अब इस पेस्ट को अपने चेहरे पर अगले बीस मिनट के लिए लगा लें। बीस मिनट बाद अपना चेहरा धो लें और गोरा रंग पाएं। चार, शहद हनी। शहद में copper, calcium, manganese, potassium, phosphorus, magnesium, sodium और जिंक आदि खनिज तत्व होते हैं। इससे कई प्रकार के विटामिन भी मिलते हैं। शहद सिर्फ मीठा और स्वादिष्ट ही नहीं होता, इसमें बहुत से औषधीय गुण होते हैं। मधु की सबसे अच्छी विशेषता ये है कि इसका उपयोग करना बहुत सरल होता है। इसे सीधे ही ऐसे ही खा लो, चाहे जैम की तरह ब्रेड या रोटी पर लगा लो, किसी भी द्रव में घोलकर पी लो।
साथ ही कई चीजों में मधु को मिलाकर कमाल के असरदार घरेलू नुस्खे बनाए जा सकते हैं। अगर आप अपने चेहरे को सुंदर और चमकदार बनाना चाहते हैं तो सबसे पहले एक चम्मच शहद हनी लें, दो माइनस तीन बूंद ड्रॉप्स नींबू। अब नींबू को शहद में डाल लें और आचे से घोल लें। अब इस पेस्ट को अपने चेहरे पर लगाएं। बीस माइनस पच्चीस मिनट इसको लगा रहने दीजिए। उसके बाद अपना चेहरा सॉफ्ट पानी से अच्छी तरह धो लें। चेहरा धुलने के बाद आप अपने चेहरे पर निखार पाएंगे। पाँच। केसर और दही। केसर और दही। केसर और दही का मिलावट करने से आप अपने चेहरे का रंग गोरा कर सकते हैं। इसके लिए आप सबसे पहले सात माइनस आठ पत्तियां केसर की लें। एक कटोरी में पानी लें। केसर को उस पानी में डाल दें। केसर पानी में अपना रंग छोड़ देगा। आपको उसी पानी में एक से एक दशमलव पाँच चम्मच दही डालनी है। इनको अच्छे से मिला लें। अब आपके पास पेस्ट तैयार है। पेस्ट को पंद्रह माइनस अठारह मिनट्स के लिए अपने चेहरे पर लगाएं। उसके बाद अपना चेहरा धो लें और कुछ ही दिनों में आपको आपका चेहरा सुंदर और खूबसूरत दिखने लगेगा। छह। Rose water. Rose water. अगर गुलाब के फूल लाल हो सकते हैं तो फिर आप क्यों नहीं? रोज वाटर गुलाब की पंखुड़ियों से निकाला जाता है, जो त्वचा और बालों की देखभाल के लिए बेहतर माना जाता है। बाजार से रोज वाटर खरीदने से अच्छा है कि आप इसको अपने घर पर ही तैयार कर लें। रोज वाटर के अंदर क्लिनिक एजेंट बहुत होते हैं, जिससे आपकी स्किन के सारे डस्ट निकल जाते हैं और आपको एक शाइनिंग ग्लोइंग स्किन मिलती है। इससे सारे पार्ट्स भी सॉफ्ट हो जाते हैं। आप रोज वाटर को रोज रात को लगा कर रखें, सुबह आपको अपनी स्किन फ्रेश मिलेगी। आप रोज वाटर वाइप भी यूज कर सकते हैं, आपके रंग को गोरा करने में बहुत मदद करेगी। सात। Aloe vera. Aloe vera. Aloe vera जिसकी पत्तियों में ढेर सारा तरल पदार्थ भरा होता है। इसमें कई प्रकार के प्रोटीन और विटामिन पाए जाते हैं, इसलिए यह हमारे शरीर की बीमारियों के साथ साथ सुंदरता के लिए भी बहुत फायदेमंद होता है। एलोवेरा औषधीय गुणों से भरपूर होता है, जो आपकी स्किन को क्लीन करता है और डेड सेल्स को निकाल देता है, नए सेल्स को बनाता है। आप एलोवेरा के गेल को रोज रात को लगाकर सो जाए, सुबह ठंडे पानी से फेस साफ कर लें। आप आलू क्रीम भी उसे कर सकते हैं। आठ। नींबू लेमन। घरेलू औषधियों में नींबू एक अहम भूमिका निभाता है। नींबू में ब्लीचिंग एजेंट सबसे ज्यादा पाया जाता है, जो आपके कलर कॉम्प्लेशन को रोशनी करता है। आप एक कॉटन बॉल में नींबू जूस लें और अपने फेस पर लगाए बीस माइनस पच्चीस मिनट बाद ठंडे पानी से धो लें। यह बहुत सिंपल तरीका है आपके रंग को सॉफ्ट करने का। अगर वीडियो पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब करें।